जब हम आप लोगों के सामने यह बात को रखते हैं कि भाई जो मंदिर वगएरा है इन लोगों ने ब्रामनों ने इनको अपना व्यापार बनाया हुआ है ये धर्म और आस्था का अधार नहीं है ये सिर्फ पैसे का अधार है पैसे का विवसाय है लेकिन आप लोग मानने को तयार नहीं होते हजारों सबूत भी दे तब भी नहीं अभी मेरे सामने एक वीडियो आया बड़ा दिल्चस्प है ट्विस्ट भी है तो सबसे पहले आप जो है इस वीडियो को देखिए यह मंदिर के अंदर का वीडियो है कि कितना पैसा मंदिर के पैसे का उधर पीछे देखिए पीछे भी लोग जो है वो काउंटिंग करने में या इखटा करने में लगे हुए अब यह कुछ ढूंड रहा है इसको शायद कुछ दिखा है भाई साब को तो देख रहे हैं देख रहे हैं वो यह नो उठा लिया और ध्या पड़क दिये न क्या दिखराए कि मंदिर के अंदर में कितना पैसा भे शुमार जो है वह चड़ा हुआ और इसके माली काना हग रखने वाले लोग जो है वो चंद ब्रहमन लोगी होंगे जो इस मंदिर के में हैड होंगे सी यो होंगे उनहीं के पास में रहेगा चलिए आगे देखे इस व अब आप यहां पर यह देखिए यह देखिया दो-दो-हजार के नोटों की कितनी मोटी गड़ी है और जाहिर सी बात है यह दान पेटी के अंदर में ऐसे ही डली है तभी वो इखटी रखी हुई थी तभी उसको दिखा तभी उने लिया अब सोचो दो-दो-हजार के इतने सा अब अंडल डाल गया और इस बंदे ने दिखा तो इसने भी कह रहे सारा प्राफिट तुम्हीं लोग है क्या है थोड़ा अंभीतों कमाले थोड़ा अंभीतों ले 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 लेकिन नहीं लोगों ने पकड़ लिया अच्छा आप कहते हैं धर्म को कहा तो यह जाता है कि वह अपने आच्रण में उतारी जाती है उसको धर्म कहा जाता है अब जो इस मंदिर के बड़े धार्मिक लोग है भगवान में आस्ता प्रेम श्रद्दा बाव को रखने और फैलाने वाले लोग हैं अब जरा उस व्यक्ति का वहवार देखना जब इस व्यक्ति को पैसे लेते अब जाए तुने निए ना यह तेरे निया ना वाजी के फिर चलो ठीक है कई को नीच पैसे में रहे हैं और तो गई देख लिया आपने क्या दिखाई दिया कि वो गाली गलूच कर रहा है गुस्से में आगया है मारने को तैयारत है ने हमारा पैसा लिया कैसे तैने हमारा पैसा कैसे चुराया अबे तीरा पैसा है अरे लोगों ने दिया था बाल्टी भरके आ रहा है अगले ने एक गिलास पी भी लिया तो कौन से दिक्कत आ रही कौन से तुमारे घरबार लुट गए अरे भगवान को थोड़ा खम पहुचाते ना भगवान भी आई तो वह इसकी है लेकिन लोगों को समझ में नहीं आता लोग जा रहे हैं और देखो S.C.S.T.O.B.C. को छोड़ करके कोई भी जाए वहाँ पे कुछ भी करे मुझे उनसे जादा मतलब नहीं है समझाने का कोशिश उनको भी है लेकिन डारेक्ट मतलब जादा मतलब नहीं है लेकिन जो S.C.S.T.O.B.C. समाझ के लोग मंदिर में जाते हैं अपनी प्रार्थना बताते हैं और उस प्रार्थना को जल्दी से जल्दी भगवान सुन करके उस पे एक्शन लेकर के हमको रियक्शन दिखे उसके लिए पैसा चड़ा के आते हैं पचास रुपे सो पांसो हजार पांस हजार मतलब जो जितना डरा हुआ जिसके जितनी बड़ी समश्या मुसीबत उतना जादा पैसा वो वहाँ डाल करके आते हैं और उनसे अगर पूछा जाए कि भईया पैसा कहां चड़ा करके आए हो वो लेंगे हम तो भगवान को चड हैं क्या वो पैसा भगवान ले रहे हैं कोई भगवान का बैंक अकाउंट है जिसमें यह लोग इस कैश को जाकर करके डिपोजिट करेंगे हैं ऐसा कुछ लेकिन फिर भी जो लोग है वहां डालते हैं अच्छा इसका लॉजिक क्या बताते हैं जो पंडि पुजारी लोग है प्राम्मन लोग है वो क्या कहते हैं जिमांटीनिनज के लिए तो पैसा चाहिए लोता है ना maintenance के लिए एक बास सोच के देखो जिस भगवान से मिन्नत करने आप मंदिर में जा रहे हो जिस मूर्ति के सामने पथर की मूर्ति के सामने मिन्नत करने जा रहे हो वहाँ पैसा चला करके आ रहे हो उमीद रख रहे हो आस लगा रहे हो उसके बाद में भी उस भगवान के नाम प पारे वो तुम्हारी समश्य का समधन कैसे करेंगे कि सोचने विचारने की जरूरत है भाई मतलब उनको मेंटेनेंस तक नहीं मां से मिल पारा उसके लिए भी आप ही से पैसा चाहिए अच्छा चलो ठीक है मान लिया कि चलो आपसे वो ले भी रहें एक मंदिर है ठीक है मालिय है 100 गजब बने हुआ है 200 गजब पांसो गजब अब 500 गजब मंदिर है मालिय पचास लोग उसके अंदर में करमचारी है सो लोग है तो कितना मिंटेनेंस लगता है भाई दस लाख, बीस लाख लेकिन ये जो कैश दिख रहा है ना आपको पड़ा हुआ वहाँ पर ये जो चार बाउंडरीज बनी हुई है इस तरीके से ये दस लाख, बीस लाख नहीं है ये करोडों रुपे है अब बीस लाख का चलो मिंटेनिंस हो गिया असी लाख कहा जाएगा असी लाख जाएगा आप ही लोगों के ऊपर शोशन करन्ट देवा आपके ऊपर शोशन किया उन्होंने मजा लिया, सटिस्टेक्शन लिया अब सम्मिधान ने आपको अधिकार दिया हुआ आपने जाकर के पुलिस में केंपलेन कराया और कुछ भी ऐसा कराया पुलिस को करना पड़ेगा क्योंकि भाई उसका काम है उसको दे रखा है वो काम उसने कर लिया करने के बाद में वो जिसने अत्यचार किया है वो आप ही का दिया हुआ पैसा एक लाख दो लाख और उस पुलिस वाले को देगा और पुलिस वाला आपके केस को आप ही के उपर थोप करके हो सकता है आप ही को जेल में डाल दे यानि कि आप ही का पैसा आप ही के खिलाफ जो है वो इस्तमाल किया गया है सबसे पहले तो पत्यचार करने बें और करने के बाद में फिर उपर से सजा भी आपको दिलवाने में ऐसा नहीं है कि आपसे लोगों से छुपी हुए है यह चीजे तो कब समझेंगे मेरे स्टी ओविसी भाईयों कब समझोगे कि जो भी सारी चीजे है जो भी आपको अपने जीवन में चाहिए या जो भी आपकी उमीद हैं सपने हैं विजन हैं उन सब के लिए आपको संगर्ष करना पड़ेगा और संगर्ष किस डारेक्शन में करना है वो डारेक्शन सीखनी पड़ेगी सीखनी पड़ेगी किरपा नह टीचर के माध्यम से हो चाहे वो आपका कोई दोस्त हो चाहे वो आपको कोई परिवार वाला हो रिश्दार हो उनसे सीखना पड़ेगा कि पैसा कैसे कमया जाता है आपको पैसा यदि बचाना है तो आपको पैसा बचाना सीखना पड़ेगा यदि आपको फैमिली में अच्छ मैनेज़ करना है वो सीखना पड़ेगा तब घर परिवार में शांती रहेगी कावण लाने से दस्वंवार के वरत रखने से छे दिन गुखा रहने से इन सब चीजों के करमकान दुनिया भरके करने से या गहवन कराने से आपके घर में सुक्षानती नहीं आने वाली है ना एक रुप्या आने वाला है तो यह बात आप जितना जल्दी समझ जाए उतना जादा भैतर है आपका और आपके परिवार का जो प्रगती है उसके होने की संभावना बनेगी अधर वाइस यदि आप जि लोगों को यह बाते समझ नहीं है आप समझना चाते हैं या आप समझ गए है जो अन्य लोग नहीं समझे हैं उन लोकों हें इस वीडियो को शेर कीजे работать ताकि वो सच्चाइश जो है देश के लोगों तक पहुसे मैं प्रशन पूद मिलत हूं आप से अगली वीडियो में त पन्यवाद.